नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल बच्चों, मैं आदित्य जैन आपका बहुत स्वागत करता हूं JEE NEET Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। बच्चों मैं आशा करता हूं आप लोग बहुत ही मस्त होंगे। तो भाई जैसा कि आपको पता है आज ऑपरेशन ऑप्टिक्स का लेक्चर नंबर 13 है और बच्चों आज के लेक्चर के बाद अपना ऑप्टिक्स अराउंड 50 टू 55% कंप्लीट हो जाएगा। मतलब कि भाई आधा ऑप्टिक्स अपन कर चुके हैं और 100% किया है, कोई कॉन्सेप्ट किसी टाइप के क्वेश्चन अपन नहीं छोड़ रहे हैं, राइट। इसी के साथ साथ बच्चों मॉडर्न फिजिक्स के मैराथन संडे को पैरेलल चल रहे हैं, जिसमें डुअल नेचर और एटम्स के मैराथन पूरे आपको करवा दिए गए हैं। जाकर देखिए भाई, वन एक class dual physics dual nature खलास, दूसरी क्लास एटम्स खलास। कल भाई एटम्स का पूरा का पूरा 100% एक एक कॉन्सेप्ट आपको समझा दिया गया है, जाकर देखिए और कमेंट करके बताइएगा भाई कैसे लग रहे हैं। महेश प्रजापति गुड इवनिंग बच्चे, good evening, good evening, good evening everyone, right. चलिए स्टार्ट करते हैं भाई आज की क्लास। लास्ट क्लास में अपन ने पढ़ा था भाई लेटरल शिफ्ट क्या होता है। लास्ट क्लास में अपन ने देखा था नॉर्मल शिफ्टिंग क्या होता है, उनके अलग अलग केसेस क्या होते हैं। लास्ट क्लास में अपन ने देखा था ऑप्टिकल पाथ क्या होता है और बच्चों इसी के साथ अपन ने स्नेल्स लॉ वगैरह की भी बातें करी थी लास्ट क्लास में। आज की क्लास में बच्चों वही कॉन्सेप्ट अपन रिवाइज करते हैं और उनसे रिलेटेड सारे के सारे कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन भी कैसे करना है भाई ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आज की क्लास। Now बच्चों पॉइंट्स टू रिवाइज। सबसे पहले अपन ने क्या देखा था, स्नेल्स लॉ देखा था। स्नेल्स लॉ क्या होता है बच्चा? स्नेल्स लॉ, स्नेल्स लॉ ने आपको क्या बताया था? Refractive index into sine of that angle with normal हमेशा आपका कैसा रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। ये अपन को भाई किसने बताया था? स्नेल्स लॉ ने बता दिया था। हाँ जी सर एकदम सही बात है, स्नेल्स लॉ ने ये चीज एकदम क्लियर कर दी थी। इसके बाद बच्चों अपन ने क्या देखा था स्नेल्स लॉ के बाद? अपन ने देखा था भाई ऑप्टिकल पाथ। ऑप्टिकल पाथ क्या होता है? अगर किसी म्यू मीडियम के, म्यू का मीडियम का अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहता है और उस मीडियम की लेंथ अगर एक्स रहती है तो वो मीडियम में लाइट जितने टाइम में ट्रेवल करती है टी टाइम में, सेम डिस्टेंस टी टाइम में कितना ट्रेवल करेगी बच्चों वैक्यूम में, वो होता है आपका ऑप्टिकल पाथ। क्या आया था भाई ऑप्टिकल पाथ का formula? Optical path, optical path क्या होता है देखो मैं फिर से समझा देता हूं, कोई जल्दी नहीं है। मान लीजिए ये आपका एक मीडियम है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है और इसकी लेंथ कितनी है, एक्स है। तो इसमें अगर लाइट इंटर करी बच्चे यहां तक, तो बच्चों ये डिस्टेंस जो उसने किया लेट से टी टाइम में ट्रेवल किया, टी टाइम में ट्रेवल किया, तो सेम टी टाइम में, सेम टी टाइम में अगर आपकी लाइट वैक्यूम में चले तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, उसको कहा जाता था ऑप्टिकल पाथ। और ऑप्टिकल पाथ कितना आता था बच्चों?
ऑप्टिकल पाथ आपका आता था म्यू इंटू एक्स, यानी सेम टी टाइम में लाइट वैक्यूम में म्यू इंटू एक्स का डिस्टेंस ट्रेवल करती है, करती है, करती है, राइट। ये भी अपन ने बच्चों लास्ट क्लास में देखा था, समझा था और सीखा था। इसके बाद बच्चों अपन ने देखा था Apparent Depth. Apparent Depth क्या होता है कि भाई कितना आपको अभाव होता है। Good afternoon Sonu Kushwaha, good afternoon Om Prakash. चलिए बच्चों Apparent Depth क्या होता है, मेरी आवाज क्लियर है एक बार जल्दी से बता दीजिए, आवाज क्लियर है या नहीं है एक बार बता दीजिए। Apparent Depth, एपेरेंट, ओहो सर स्पेलिंग गलत लिख दी है, Apparent Depth भाई क्या निकल के आई थी Apparent Depth बताइए सर। डी एपेरेंट निकल के आई थी mu of observer divided by refractive index of object वाला मीडियम इनटू रियल डेप्थ निकल कर आई थी या नहीं आई थी, हाँ या ना। इसको याद करने के लिए मैंने आपको कैसे बताया था बच्चों, ये म्यू और म्यू कैसे याद करना है। म्यू ऑफ ऑब्जर्वर यानी जहां को रेज जा रही है, और म्यू ऑफ ऑब्जेक्ट का मतलब बच्चों जहां से रेज आ रही है, हमेशा ऐसा देखना ऑब्जेक्ट और ऑब्जर्वर की पोजीशन चेंज हो जाएगी तो बेटा सारी की सारी चीजें उल्टी हो जाएगी। Thank you Mahesh बताने के लिए, आवाज क्लियर है, राइट। इसके बाद बच्चों अपन ने एक और चीज देखी थी आपकी क्या, lateral shift. Lateral shift, lateral shift क्या है भाई कि अगर एक ग्लास स्लैब में लाइट इंटर करती थी तो वो अपने ओरिजिनल पाथ से कितना शिफ्ट हो जाती थी, उसको अपन ने लेटरल शिफ्ट यानी डेल्टा से बताया था। तो भाई डेल्टा आपका कितना आया था बताइए, sine of I minus R divided by cos R into thickness of that glass slab आया था या नहीं आया था, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ जी सर आया था। और इसी के बाद बच्चों अपन ने यह भी देखा था कि अगर आपका आई और आर टेंस टू जीरो होते, अगर आपका आई टेंस टू जीरो होता और आर टेंस टू बच्चों कितना हो जाता, जीरो हो जाता। तो इस पर्टिकुलर केस में जल्दी से एक बार याद कर लीजिए क्या आता आपका फॉर्मूला। इस पर्टिकुलर केस में क्या आता बच्चों, I into one minus one upon mu into T आया था या नहीं आया था। I into I into one minus one upon mu into T आया था या नहीं आया था? हाँ जी सर आया था। इसी के साथ बच्चों अपन ने और क्या पढ़ा था? अपन ने नॉर्मल शिफ्टिंग भी देखी थी कि भाई नॉर्मल शिफ्टिंग क्या होता है। जल्दी जल्दी फॉर्मूले रिवाइज करवा रहा हूं, अगर आप नए हैं तो पीछे वाला लेक्चर जाके देख लेना, नहीं बेटा बहुत दिक्कत हो जाएगी आज के लेक्चर में, क्योंकि पूरा का पूरा पीछे का लेक्चर आ रहा है आज। नॉर्मल शिफ्टिंग बच्चों, नॉर्मल शिफ्टिंग अपन ने कैसे निकाली थी? डेल्टा एक्स से बताया था या नहीं बताया था? हाँ जी सर बताया था। जल्दी से एक बार अपने मन में अभी के अभी याद कर लीजिए, नॉर्मल शिफ्टिंग का फॉर्मूला कितना आता है भाई? नॉर्मल शिफ्टिंग का फॉर्मूला आता है कितना? D R into one minus of mu, that is your real depth into one minus of one upon of mu, real depth into one minus one upon of mu. और इसी के साथ बच्चों अपन ने रे डायग्राम की हेल्प से समझा भी था सारी चीजें कि भाई आपको कैसे अग्रसर यानी कि आगे बढ़ना है। क्या भाई ये सारी चीजें क्लियर थी आपको लास्ट लेक्चर में? एक बार मेरे को जल्दी से बता दीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, राइट। तो these are some points to revise जो आपको ध्यान रखने थे। चलिए भाई आगे की बातें करते हैं। नाउ बच्चों पैरेलल स्लैब्स अगर रखे हुए हैं तो आपको कैसे खेलना है उसकी बातें करेंगे। अगर आपके पैरेलल स्लैब्स रखे हुए हैं यानी कि कैसे सर बताइए। देखिए मान लीजिए बच्चों ऐसे दो तीन चार स्लैब रखे हुए हैं, ठीक है। उस पर्टिकुलर केस में आपको क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करने हैं उसकी बातें करते हैं। लेट्स से यह है आपका एक स्लैब, लेट्स से यह है आपका दूसरा स्लैब। इस वाले स्लैब की थिकनेस T1 और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन। इस वाले स्लैब, इस वाले स्लैब की बच्चों thickness T2, refractive index mu two. इस वाले स्लैब की बच्चों थिकनेस T3 और refractive index mu three, right. बच्चों यहां पर इधर नीचे आपका ऑब्जर्व ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और जो आपका ऑब्जर्वर है बच्चों ठीक इसके ऊपर यहां पर, जो आपका ऑब्जर्वर है भाई वो ठीक इसके ऊपर यहां पर है। आपको जो जो पूछा गया है वो बताना है, ठीक है। आपने एक स्लैब का केस देखा था बच्चों, अब अलग अलग स्लैब की बात कर रहे हैं। आपको इसकी Apparent Depth बतानी है कि भैया ऑब्जर्वर को इस ऑब्जेक्ट की Apparent Depth कितनी दिखेगी। तो भाई कल अपन ने Apparent Depth देखा था। अगर एक स्लैब या एक रिफ्रैक्टिव मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का कोई भी मीडियम रखा होता तो Apparent Depth आती, मैं फॉर्मूला लिख देता हूं, mu of object upon mu of observer upon object. हाँ भाई क्या फॉर्मूला आता? Apparent Depth आती है आपकी Mu of observer upon mu of object into thickness of that slab. बच्चों ऑब्जर्वर जो है आपका एयर में है और ये यहां पर भी क्या है आपका एयर है, ठीक है। तो बच्चों इसमें कुछ आपका डेप्थ आएगी Apparent Depth, इसमें कुछ Apparent Depth आएगी, इसमें कुछ Apparent Depth आएगी। तो जब भी ऐसे तीन स्लैब एक के ऊपर एक के ऊपर एक रख दिए जाएं बच्चों, तीनों की Apparent Depth प्लस कर दो, तीनों की Apparent Depth प्लस कर दो। कैसे देखिए बच्चों, जो Apparent Depth आएगी इस पर्टिकुलर केस में ये आएगी, अच्छे से देखिए ऑब्जर्वर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है बच्चों, एयर का वन होता है, तो ऑब्जर्वर का तो वन हो गया, ऑब्जेक्ट का कितना दे के रखा है म्यू वन, और पहले वाले की थिकनेस कितनी हो गई टी वन, तो पहले वाले से मैं लिख सकता हूं बच्चों T one upon mu one, हाँ या ना। अच्छे से देखो, अच्छे से, ऑब्जर्वर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना हो गया वन, इसका कितना है म्यू वन, तो one upon mu one into thickness of the medium कितनी हो जाएगी बेटा टी वन, तो one upon mu one into T one, T one upon mu one बनेगा। सिमिलरली बच्चों इसके लिए ऑब्जर्वर अभी भी एयर में है तो क्या हो जाएगी T two upon mu two हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, और इसके लिए T three upon mu three हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, हाँ या ना, हाँ या ना। यानी जो Apparent Depth दिखेगी बच्चों ऐसी पैरेलल स्लैब के केस में कितनी आएगी, कितनी आएगी बच्चा, इतनी आवेगी। कोई दिक्कत हो पूछिए, कोई भी दिक्कत हो पूछिए, कोई भी दिक्कत। सर नीट एक्सपेक्टेड डेट, बेटा नीट एक्सपेक्टेड डेट तो ऐसे मत हो यार परेशान, कितनी बार बोला है मत हो परेशान, जब जब डेट आएगी तभी पढ़ना चालू करोगे क्या बताओ। बहुत छोटा सा क्वेश्चन मेरा आपसे, अरे आज से पढ़ना चालू करो, ये मान के चलो कि अगले महीने पेपर है, आग लगे रहना चाहिए बेटा, जब तक आग नहीं लगी रहेगी ना तब तक परेशान होते रहोगे। कोई नहीं बता सकता यार, कोई नहीं बता सकता, मत हो परेशान। फिर भी कोई अगर हमको संकेत दिखते हैं कि अब नीट हो सकता है तो आपको बता दिया जाएगा, लेकिन कोई नहीं बता सकता। लोकेश मेरे भाई मत हो परेशान, एज अ एल्डर ब्रदर ये एक मेरी सिफारिश है तेरे से, एक सजेशन है आपसे। मान लो कि आपका नेक्स्ट मंथ पेपर है और उस हिसाब से पढ़ाई करना चालू कर दो, निकल जाएगा नीट, बस मैं ये बोलूंगा, राइट बच्चों। चलिए नॉर्मल शिफ्टिंग, भाई नॉर्मल शिफ्टिंग अगर आपको निकालनी है तो कैसे निकालेंगे भाई, कितना नॉर्मल शिफ्ट हुआ इमेज में, नॉर्मल शिफ्टिंग कैसे दिया जाता है सर, डेल्टा एक्स से दिया जाता है। अच्छे से देखना क्या होता है, T into one minus one upon of mu of medium होता है। ये विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर रहता है, ऑब्जर्वर का अगर वन है तो बच्चों यही फॉर्मूला लगेगा। देखो कुछ नॉर्मल शिफ्ट हमेशा मैंने आपको बताया था, इमेज क्या हो जाती है, ऊपर खसक जाती है, है ना, इमेज ऊपर आ जाती है, इमेज ऊपर आ जाती है। बेटा कुछ नॉर्मल शिफ्ट इसमें आएगा, कुछ इसमें आएगा, कुछ इसमें आएगा, टोटल तीनों का मिला के हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हाँ सर। अगर एक अकेला मीडियम होता तो भाई आपकी नॉर्मल शिफ्टिंग कितनी आती sir? T one into one minus one upon mu one आती। बेटा अगर दूसरा वाला अकेला होता तो कितना होती? T two into one minus one upon of mu two आती। बेटा तीसरा वाला अगर अकेला होता तो क्या होता? One minus T three into T three into one minus one upon of mu three आती या नहीं आती? हाँ या ना? एक एक मीडियम प्रेजेंट रहता तो इतनी इतनी नॉर्मल शिफ्टिंग आती, तीनों अगर बेटा एक साथ प्रेजेंट रह गए तो इतनी नॉर्मल शिफ्टिंग आएगी या नहीं आएगी? हाँ या ना? हाँ या ना? आप बता दीजिए आराम से, कोई जल्दी नहीं है, आप बता दीजिए इतनी आएगी या नहीं आएगी? हाँ जी सर इतनी आएगी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक और क्वेश्चन यहां से आता है भाई, इफेक्टिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालने का। सर जो क्या हो, होवे है बताता हूं बेटा, रुक जाओ, मैं इसको थोड़ा सा साइड का, ओहो चलो एक काम करते हैं, रहने देते हैं, यहां पे लिखते हैं इफेक्टिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना। इफेक्टिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है बच्चों? Refractive, effective refractive index, effective बोलता है अगर ये तीनों स्लैब की जगह सिर्फ एक स्लैब रखूं जिसकी thickness T1 plus T2 plus T3 हो, तो बच्चों कोई भी चीज चेंज ना हो तो उस एक पर्टिकुलर स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होगा उसको कहा जाएगा इफेक्टिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। समझ आया? फिर से फिर से फिर से सुन लो, फिर से सुन लो। तीनों स्लैब हटा के इतना ही मोटा T1 plus T2 plus T3 का एक मटेरियल का स्लैब रखूं सो that आपका ना ही Apparent Depth चेंज होए ना ही आपकी नॉर्मल शिफ्टिंग चेंज होए, तो उस एक मटेरियल के स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होगा उसको कहा जाएगा एपेरेंट, एपेरेंट बोल रहा हूं सॉरी, इफेक्टिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहा जाएगा, इफेक्टिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो भाई कोई भी चीज चेंज ना हो तो मैं तो बोलता हूं कि भाई इसका जो Apparent Depth है वो भी चेंज नहीं होनी चाहिए। तो बच्चों Apparent Depth कितनी हो जाएगी? Mu of object upon observer. तो क्या मैं इसको T1 plus T2 plus T3 divided by mu effective लिखूं तो दिक्कत? सर कैसे लिख दिया, कैसे लिख दिया? मैंने कहा ना आपका Apparent Depth चेंज नहीं होनी चाहिए, सेम थिकनेस रहनी चाहिए, तो पहले Apparent Depth लिख लो, कितना हो जाएगा बेटा? T1 upon mu one plus T two upon mu two plus T three upon mu three. यही आया था या नहीं आया था Apparent Depth? हाँ सर। बेटा इस अलग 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 की जगह एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बता दो, थिकनेस ऑफ स्लैब इतनी रखेंगे। तो आप मेरे को यहां से बताइए बच्चों आपका म्यू इफेक्टिव कितना आया? सर म्यू इफेक्टिव आया आपका T one plus T two plus T three divided by T one upon mu one plus T two upon mu two plus T three upon mu three. हाँ या ना? यानी भाई तीनों की जगह आप अगर एक ये अकेला रख दें तो भी आपका काम हो जावेगा। चमका या नहीं चमका? और चमका तो कितना चमका, हंड्रेड परसेंट चमका या नहीं चमका बेटा बताइए। ओहो परेशान कर रहे हो आप हमको। म्यू इफेक्टिव, राइट, बता दो भाई, चमक गया हंड्रेड परसेंट, चमक गया हंड्रेड परसेंट, है ना। तो ये होता है आपका, अगर स्लैब एक साथ रख दी जाए भाई बहुत सारी, एक दो तीन, उससे बताया चार रख दो, पांच रख दो, दो रख दो, एक होता तो सीधा सीधा बना देते, कुछ नहीं करना, Apparent Depth प्लस कर देना, कुछ नहीं करना, नॉर्मल शिफ्टिंग जितनी आ रही है उतनी उठा के प्लस कर देना, राइट। चलिए आइए बच्चा आगे की बात करते हैं। अब बढ़ते हैं बच्चों अपन सवालों की तरफ, और सवालों की तरफ बढ़ना भाई अपने आप में एक मेंटेलिटी बना लीजिए। क्या बोला मैंने? Apparent Depth क्या होती है? ऑब्जेक्ट अपॉन ऑब्जर्वर का म्यू, ऑब्जेक्ट अपॉन ऑब्जर्वर का म्यू। ऑब्जेक्ट यानी जहां पर observer, sorry my mistake, observer upon object का म्यू, ऑब्जर्वर अपॉन ऑब्जेक्ट का म्यू। ऑब्जर्वर कहां होगा? जहां पे रेस जाएगी। भाई आप किसी चीज की इमेज कब देख पाओगे? जब आपकी आंखों में रेस जाएगी। तो जहां पर रे जा रही है वो वाला ऊपर आप क्या लिखेंगे बच्चों? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखेंगे। जहां से रे जा रही है, ऑब्जेक्ट से रे निकलती है, जहां से रे जा रही है उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नीचे आएगा। हमेशा ध्यान आपको रखना है। चलिए भाई बहुत बढ़िया, पहला क्वेश्चन निपटाते हैं आज का हम लोग। बच्चों एक आपको फिगर गिवन है और इस गिवन फिगर में आपको कुछ कुछ चीजें फाइंड आउट करनी है। देखिए मैं बताता हूं फिगर कैसा गिवन है। ये एक बीकर है बच्चों, ठीक है। This beaker is filled with water, है ना, वाटर से फिल्ड है। और आपको एक चीज याद रखनी है, वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फोर बाई थ्री होता है। नहीं गिवन होगा तो मान लेना फोर बाई थ्री होता है, और अगर कुछ और गिवन होगा तो वो मान लेना, लेकिन बाय डिफॉल्ट वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फोर बाई थ्री आपको याद रखना है, लास्ट क्लास में मैंने बता दिया था, ठीक है। अब अच्छे से देखना बच्चों क्या क्वेश्चन है।
यहां पर आपका एक फिश है, इधर पे आपकी क्या है बच्चों, एक फिश है, और यहां पर आपकी एक बर्ड है। ये बर्ड यहां से 20 सेंटीमीटर ऊपर है फ्री सरफेस से। बच्चों ये जो फिश है ये भी फ्री सरफेस से 20 सेंटीमीटर नीचे है, और ये जो बॉटम से बच्चों ये 10 सेंटीमीटर ऊपर है। ये आपको देकर रखा हुआ है, इतना आपको क्वेश्चन में बच्चों देकर रखा हुआ है। This is what, this is your water, और ये है वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फोर बाई थ्री होता है, and this one is your air. नहीं भी दिया है तो ऑब्वियसली पंछी कहाँ उड़ेगा बेटा, हवा में, हवा बोले तो एयर ऑब्वियसली, जब तक ना दिया जाए छेड़ना नहीं है, ठीक है। आपको क्या निकालना है बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, फर्स्ट क्वेश्चन आता है आपको निकालना है distance of fish as observed by the bird directly. बच्चों बर्ड को फिश यहां से कहां पर दिखेगी ये बताना, यानी आपको इनडायरेक्टली बोला है Apparent Depth बताइए फिश की विथ रिस्पेक्ट टू बर्ड। पहला क्वेश्चन क्लियर है, distance of fish as observed by the bird directly, यानी आपको Apparent Depth निकालनी है फिश की विथ रिस्पेक्ट टू बर्ड। अब आपको पता है, अगर आपने क्वेश्चन तो ओहो, अगर आपने लास्ट वीडियो देखा है बच्चों तो आप जानते हैं कि फिश क्या होती है, ऊपर आ जाती है ना, इमेज हमेशा ऊपर आ जाती है, इमेज हमेशा ऊपर आ जाती है। तो इसको मान के चलिए, तो जब आप ऐसा मान के चलेंगे ना तो जो आंसर आएगा आप उससे कंफर्म हो जाएंगे आपने सही किया है या नहीं किया है। आइए देखते हैं, चलिए। तो बच्चों Apparent Depth, Apparent Depth क्या होती है सर? Apparent Depth होती है आपकी mu of observer upon mu of object into into real depth, right. अच्छे से बताइए, अच्छे से बताइए, रियल डेप्थ, रियल डेप्थ कहां से नापेंगे? यहां से नापेंगे या नहीं नापेंगे? फ्री सरफेस से। रियल डेप्थ फिश की कितनी है? This is real depth, 20 centimetre है या नहीं है? हाँ। ऑब्जर्वर कौन है यहां पर? आप खुद सोचो, आप खुद सोचो बच्चों, यहां से रे ऐसी निकली, देखना, लेट्स से यहां से रे ऐसी गई, ये आपका नॉर्मल है। तो आप मेरे को एक बात बताइए, जब यहां से डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगी तो away from the normal shift होगी या नहीं होगी? तो आप खुद बताइए, इमेज जो रहेगी, इमेज जो रहेगी फिश की, देखो ऊपर खसक गई या नहीं खसक गई? हाँ जी सर खसक गई। वही निकालते हैं, देखिए Apparent Depth फ्री सरफेस से कितनी आ रही है? Mu of observer one, mu of object बच्चों फोर बाई थ्री, ऑब्जेक्ट कहां पर है आपका? वाटर में है। और आपकी रियल डेप्थ कितनी है? ट्वेंटी है। तो बच्चों Apparent Depth कितनी आई?
20 इंटू थ्री बाय फोर, बेटा एक बार पांच बार 15 सेंटीमीटर आ गई या नहीं आ गई? यानी आपकी जो फिश रहेगी 5 सेंटीमीटर ऊपर आ जाएगी, लेकिन बर्ड को यहां से, बर्ड को यहां से ये कितनी ऊपर दिखेगी? सर ये तो 15 आ गया और बर्ड यहां से 20 ऊपर है, तो आप मेरे को बताइए क्या बोल रहा है, distance of, distance of image of fish from bird, from bird. लाला कितनी हो गई, बर्ड से कितनी हो गई, 15 प्लस 20 बोले तो 35 सेंटीमीटर हुई या नहीं हुई, हाँ या ना? आराम से देख लो, आराम से देख लो, आराम से देख लो, कोई जल्दी नहीं है, आराम से देख लो। देखो भाई जो आपकी फिश रहेगी वो फ्री सरफेस से यहां से 5 सेंटीमीटर ऊपर खसक जाएगी, यानी इसमें नॉर्मल, नॉर्मल शिफ्टिंग कितनी होगी, 5 सेंटीमीटर की। अगर आपसे कोई नॉर्मल शिफ्टिंग निकालने बोले तो 5 सेंटीमीटर लगा देना, ठीक है। तो बेटा 5 सेंटीमीटर ऊपर खसक गई, यानी कि यहां से 15 सेंटीमीटर, तो ये क्या आया इसका डी एपरेंट आया, दिस इज apparent depth, इतनी इसको दिख रही होगी, प्लस ये खुद 20 सेंटीमीटर ऊपर है, तो 15 प्लस 20 35 सेंटीमीटर ऊपर दिखेगी या नहीं दिखेगी, हाँ या ना? आराम से तसल्ली कर लो, फील आ गया हो जितने भी बच्चे बैठे हो उनको तो बता दीजिए, और कोई डाउट हो तो यहीं पर पूछ लीजिए भाई। सेकंड वाला क्वेश्चन करेंगे फिर अपन, यहीं पूछ लीजिए, फील आना चाहिए पूरा पूरा। सामने दिख रहा है रे डायग्राम बना के भी बता दिए, यहां से बच्चों डेंसर से रेयरर में जाएगी तो away from the normal shift होएगी, यानी इमेज देखो ऊपर खसक गई, हाँ या ना? सेम क्वेश्चन आपको बोल दिया है सेकंड करने। सेकंड में क्या बोल दिया भाई इनने, distance of bird as seen by fish directly. इस बार, इस बार आपका ऑब्जर्वर कौन हो गया, इस बार आपका ऑब्जर्वर कौन हो गया, ऑब्जर्वर बच्चों इस केस में फिश हो गई। इस केस में आपका ऑब्जर्वर कौन था, इस केस में आपका ऑब्जर्वर बर्ड था, है ना। आपको बोला है ना distance of bird as seen by fish, भाई फिश देख रही है तो आपका फिश कौन हो गई, ऑब्जर्वर हो गई। अगर ऐसा है तो बच्चों इस केस में हाइट लिखेंगे, एपेरेंट हाइट कितनी होगी देख लो आराम से, आराम से बच्चों कितनी हो जाएगी, mu of observer four by three, भाई ऊपर ऑब्जर्वर का लिखते हैं ना four by three, mu of object, bird आपका ऑब्जेक्ट हो गई इस बार तो उसका 1 आ गया, नहीं लिखेंगे, इनटू यहां से कितना ऊपर है बच्चों, 20 सेंटीमीटर ऊपर है, तो एपेरेंट हाइट कितनी दिखेगी फ्री सरफेस से, एपेरेंट हाइट कितनी दिखेगी बच्चों, फोर्टी, ओहो एट्टी बाय थ्री, 80 बाय 3 सेंटीमीटर। तो बेटा एक बात बताओ, 80 बाय 3 सेंटीमीटर तो यहां से दिख रही है फ्री सरफेस से, फिश को कितनी ऊपर दिखेगी? प्लस 20 करूंगा या नहीं करूंगा? हाँ या ना? प्लस 20 करूंगा या नहीं करूंगा? Therefore distance of, distance of image of bird, यहां फिश लिखा था, bird as seen by fish कितनी हो जाएगी बच्चों? 20 प्लस 80 बाय 3, तो the answer will come out to be 60 plus 80 by 3, बोले तो बच्चों 140 by 3 centimetre is your answer and this one is your answer. Sir कैसे, सर कैसे? अच्छे से देखो, ये 46 पॉइंट समथिंग समथिंग आएगा, यानी कि आपकी इमेज ऊपर खसक गई या नहीं खसक गई? मैंने कहा था हर बार ऊपर खसकेगी, हर बार ऊपर खसकेगी, हर बार ऊपर खसकेगी। इस बात का बच्चों आपने ध्यान रखना है। आप चाहे तो रे डायग्राम भी बना सकते हैं। फिश को दिखाना है, यहाँ से एक रे आएगी ऐसी, राइट, और यहाँ से अगर एक रे आएगी टूवर्ड्स द नॉर्मल शिफ्ट होगी, पीछे ले जाओगे तो बेटा ये जो इमेज है ऊपर जाएगी या नहीं जाएगी? हाँ या ना? हाँ या ना? लेकिन मैं नहीं बना रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत गुचड़ पुचड़ हो जाएगा। चलो अच्छे से बना देता हूँ, मैं दूसरे कलर से बना देता हूँ, सेकंड वाला, लेट से इससे बना देता हूँ सो दैट आपको और फील आ जाए। देखो भाई आराम से देखो, ये आपकी बर्ड है। इस बार सेकंड केस में ये आपका क्या हो गया, ऑब्जेक्ट। यहां से बेटा रे आई ऐसी, ठीक है, ये हो गया आपका नॉर्मल। जाना ऐसे था लेकिन डेंसर से रेयरर मीडियम में गई, फिश को देखना है ना, सॉरी रेयरर से डेंसर मीडियम में गई तो टूवर्ड द नॉर्मल शिफ्ट होगी या नहीं होगी? हाँ जी सर। अगर मैं इसको बेटा ऐसे पीछे खींचता हूं तो आप देखिए this is the image of bird हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, this is the image of fish हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। देखो दोनों केस में, दोनों केस में ऊपर खसकी, आपको रे डायग्राम से भी मैंने समझा दिया है। 100% क्रिस्टल क्लियर हो तो एक बार बता दीजिए, फिर अपन बच्चों आगे बढ़ते हैं। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन इससे भी बेटर क्वालिटी का। अरे सर इसमें ही डर लग गया। अरे बेटा ये डर नहीं लग, jee mains वालों के लिए ये चीज वरदान है, अच्छे से समझ लेना, फील भी करवा दिया है पूरा का पूरा। अगर आप कंजिक्यूटिवली दोनों लेक्चर देखते हुए आ रहे हो ना तो आपको मजा आ गया होगा, मजा आ गया होगा इतने में। चलिए आगे की बातें करते हैं बच्चों हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्यारा क्वेश्चन, बहुत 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 प्यारा क्वेश्चन। इसको थोड़ा सा मैं सेट करता हूं, राइट, बहुत प्यारा क्वेश्चन, क्योंकि मेरे को हो सकता है जगह की जरूरत पड़ जाए। भाई अच्छे से क्वेश्चन पढ़ लीजिए। As shown in figure the beaker is filled up to height h with water. भाई आराम से, एक बीकर दिया हुआ है, ठीक है, ये है आपका बीकर।
बहुत अच्छे। ये एच हाइट तक बच्चों भरा हुआ है, is filled up to, is filled up to height h, h height तक भरा हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Observer is located at a height of h by two above the liquid surface. बच्चों यहां से ऑब्जर्वर जो है आपका यहां पर है, मैं ऑब्जर्वर कैसे बनाऊं, ऐसे बना देता हूं, है ना। ये आपका कौन है, ऑब्जर्वर। यहां से कितना ऊपर है बच्चे, यहां से h by two height ऊपर है। Find the distance from the observer where the observer will see the image of an object in the mirror. Mirror कहाँ है बेटा, Mirror यहां है। Mirror भी रख दिया, Mirror भी रख दिया। ये आपका एक प्लेन Mirror रखा हुआ है। और क्या बोला है, the object is located at a depth of h by three below the liquid surface. बच्चों जो आपका ऑब्जेक्ट है ना वो यहां पर है, यहां पर, दिस इज योर ऑब्जेक्ट. ये कितना है बच्चों, यहां से, यहां से h by three नीचे आपको देकर रखा हुआ है। क्या पूछा है आपसे, पूछा है find the distance from the observer where the observer will see the image in the of the object in the mirror. प्यारा क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन, एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, समझ लो। आपको बताना है इस ऑब्जेक्ट की जो इमेज इस Mirror में दिख रही होगी वो ऑब्जर्वर को कितनी दूर दिख रही होगी। This is the question. Observer यहां से h by two height ऊपर है, वाटर h हाइट तक भरा हुआ है, ऑब्जेक्ट आपका h by three height नीचे है, ये दिया हुआ है। यहां पे एक प्लेन Mirror रखा हुआ है, इस ऑब्जेक्ट की जो इमेज बन रही होगी ना, वो इमेज ऑब्जर्वर को कितनी दूर दिख रही होगी ये बताना है, ये बताना है। बहुत प्यारा क्वेश्चन यार, बहुत प्यारा। हम्म, चलिए आइए सॉल्व करते हैं। देखो प्लेन Mirror की प्रॉपर्टी क्या है, जितनी ऊपर हाइट, ये h है, h बाई थ्री है, तो क्या बेटा ये two h by three distance ऊपर ऑब्जर्वर हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया या नहीं हो गया? हाँ जी सर। तो एक बात देखो बच्चे, जितने ऊपर ऑब्जेक्ट रहता है परपेंडिकुलरली उतनी ही दूरी पर आपकी इमेज बनती है या नहीं बनती है, हाँ या ना? तो कितनी नीचे बनेगी सर, टू एच बाई थ्री दूरी पर आपकी इमेज बनेगी। एकदम सही बात। अब एक्चुअल में आप देखेंगे तो ये पूरा का पूरा तो वाटर है, तो बेटा जो आपकी जो इमेज है ये एज अ ऑब्जेक्ट एक्ट कर रही होगी ऑब्जर्वर के लिए। आपसे यही तो पूछा, ये इमेज की डेप्थ बतानी है कितनी रहेगी। अब भाई इस पानी के कारण ये इमेज कुछ ऊपर खसक जाएगी, आपको पता है हमेशा ऊपर खसकती है, हमेशा ऊपर खसकती है, राइट? होता है ऐसा? हाँ जी सर होता है, बिल्कुल होता है। तो बच्चों आपको क्या बताना है, आपको बताना है कि ऑब्जर्वर को ये इमेज कहां पर दिख रही होगी, ये क्वेश्चन है, मैंने इतना तो बता दिया। आइए नाउ एक बात बताओ, from free surface, therefore from free surface of liquid, बच्चों लिक्विड की फ्री सरफेस से, लिक्विड की फ्री सरफेस से इमेज कितने नीचे है? Distance of image is, distance of image is कितना है? देखो बेटा ये h है, ये फ्री सरफेस यहां से, ये h है और ये टू एच बाई थ्री है, तो जो टोटल डिस्टेंस है बच्चों कितना हो जाएगा, h plus two h by three, बोले तो तीन और दो पाँच, फाइव एच बाई थ्री हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हाँ या ना? फाइव एच बाई थ्री हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हाँ जी सर बिल्कुल हो जाएगा। यानी कि बच्चों ये क्या हो गई, रियल डेप्थ हो गई या नहीं हो गई? हाँ सर रियल डेप्थ इतनी है। अगर रियल डेप्थ इतनी है तो बच्चों देयरफॉर फ्री सरफेस से Apparent Depth कितनी होगी? देयरफॉर Apparent Depth हो जाएगी बच्चों mu of observer divided by mu of object into real depth. भाई यही फॉर्मूला होता है ऑब्जर्वर अपॉन ऑब्जेक्ट। हाँ जी सर यही होता है। बेटा ऑब्जर्वर कहाँ है आपका, एयर में है या नहीं है? अनटिल एंड अनलेस ऑब्जर्वर हमेशा बेटा जिंदा रहना है तो एयर में होगा। ये क्या है आपका बच्चों, वाटर दे के रखा हुआ है above liquid surface with water, water से भरा हुआ है, वाटर से भरा हुआ है तो बच्चों इसका म्यू कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हाँ जी सर हो जाएगा। तो एक बात बताओ बच्चों, Apparent Depth इसकी कितनी दिख रही होगी? ऑब्जर्वर का one divided by four by three into real depth कितनी है बेटा, फाइव एच बाई थ्री। बोले तो बच्चों Apparent Depth आपकी आ जाएगी, हम्म ये तीन से ये तीन हलाल हो गया, फाइव एच बाई फोर की Apparent Depth आई या नहीं आई? हाँ, ये तो फ्री सरफेस से five h by four distance नीचे यहां कहीं इसको इमेज दिख रही होगी ड्यू टू द रिफ्रैक्शन। तो भैया यहां से कितनी हुई, h by two plus five h by four हुई या नहीं हुई? Therefore distance of image of image, distance of image of image from bird या फ्रॉम ऑब्जर्वर, बर्ड लिख दिया मैंने, ऑब्जर्वर।
ध्यान रखो मैंने क्या लिखा, distance of image of image. भैया इस इमेज की इमेज कहां पे दिख रही होगी, कहां दिख रही होगी बच्चे? H by two plus five H by four, तो ये हो जाएगा बच्चे four two H plus five H, बोले तो मेरे लाल सेवन एच बाई फोर हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, हाँ या ना? यानी कि भाई ऑब्जर्वर को सेवन एच बाई फोर नीचे आने पर इमेज की इमेज दिख रही होगी ड्यू टू द रिफ्रैक्शन। प्यारा था, बढ़िया था, अच्छा कॉन्सेप्ट था। ऑब्वियसली बेटा बहुत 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 अच्छा कॉन्सेप्ट है, आपको हमेशा ध्यान रखना है। आज का लेक्चर मैं मान रहा हूं टिपिकल है, लेकिन एक एक चीज आपको इजीएस्ट लैंग्वेज में समझा रहा हूं मैं, एक एक चीज आपको बच्चों इजीएस्ट लैंग्वेज में समझा रहा हूं। तो अगर भाई थोड़ा सा एफर्ट डालोगे, देखो यार एफर्ट तो डालना पड़ेगा, कहीं ना कहीं तो एफर्ट डालने पड़ते हैं, और एकदम आपको इजीएस्ट लैंग्वेज में बता रहा हूं और कोई बहुत बहुत टफ नहीं है। आपको सिर्फ Apparent Depth का, Apparent Depth का, Apparent Depth का बार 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 फॉर्मूला लगाना है और कॉन्सेप्ट वही चल रहे हैं आपके। क्वेश्चन घुमाकर पूछा जा रहा है, इस बात का ध्यान रखना। बड़े प्यारे आपके रहने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट भाई, velocity of image and object. फिर से वही बात सर, प्लेन Mirror में भी वेलोसिटी पड़ी, उसके बाद स्फेरिकल Mirror में भी वेलोसिटी पड़ी, इस टॉपिक में भी वेलोसिटी पड़े। हाँ वही है बच्चों, आपको डिफरेंशिएशन करना है। अब अगर आप फॉलो कर रहे हैं ना तो आपको मजा आ गया होगा अभी तक कि भाई वही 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 चीजें। मैं कॉन्सेप्ट आपको बेसिक से समझाता हूं, इसलिए चीजें चेंज नहीं होती है। हर बार डिफरेंशिएट करके आप बच्चों चीजें निकाल सकते हैं बहुत ईजिली। तो बच्चों पहला केस है when when only object is moving. देखिए क्या केस है बच्चे, ये आपकी एक मीडियम सेपरेटर है। ये क्या है आपका बच्चों, मीडियम, मीडियम सेपरेटर, यानी ये वो लेयर है जो दो मीडियम को सेपरेट कर रही है। लेट से नीचे एक दूसरा मीडियम है, ऊपर कोई एक दूसरा मीडियम है। मैं नहीं मान के चल रहा हूँ एयर है, अभी मान लो, कुछ भी मान सकते हो, राइट, बहुत सही। चलिए यहां पर बच्चों इधर पर आपका क्या है, ओहो सीधी खिंची है लाइन, हाँ लग तो रही है। यहां पे बच्चों आपका ऑब्जर्वर है, अखियों से गोली मारे, हाँ, और ये क्या है बच्चों आपका, मान लो ऑब्जेक्ट है, this one is your object, ठीक है। क्या बोल रहा है, when only object is moving, सिर्फ ऑब्जेक्ट मूव करवा रहा हूं। मैंने कहा बहुत बढ़िया, लेट से ये वी की स्पीड से मूव कर रहा है। When only object is moving आपको दे के रखा है। लेट से ये वाली जो डेप्थ है ये रियल डेप्थ है, है ना, ये रियल डेप्थ आपको देकर रखी हुई है। आपको क्या पूछा जाए, आपसे पूछा जाए ऑब्जर्वर को ऑब्जेक्ट किस स्पीड से ऊपर आता हुआ दिख रहा होगा।
ऑब्जर्वर को ऑब्जेक्ट किस स्पीड से ऊपर आता हुआ दिख रहा होगा? बच्चों ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, ये कॉन्सेप्ट है। आइए बात करते हैं। देखिए देयरफॉर बच्चों एक बात बताओ, apparent depth is equals to mu of observer upon mu of object into real depth लिखूं तो कोई दिक्कत है क्या किसी को? नहीं सर, कोई दिक्कत परेशानी दुविधा वाली बात नहीं है। बहुत अच्छा। तो बेटा एक बात बताओ, यहां से अगर मैं differentiate with respect to time कर दूं, differentiate with respect to time, बच्चों दोनों मीडियम के जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हैं ये तो कांस्टेंट रहने वाले हैं, इनमें तो कोई चेंज आएगा नहीं। तो बच्चों मैं डी एपेरेंट को डी डी बार बार आ जाएगा, तो इसको मैं क्या लिख दे रहा हूं, इसको मैं डी ए लिख रहा हूं, इसको मैं डी लिख दे रहा हूं, इसको मैं डी ए लिख दे रहा हूं, एपेरेंट डेप्थ है ना, और इसको मैं लेट से आर लिख दे रहा हूं, that is your real depth है ना। इसको मैं मिटा के क्या कर दे रहा हूं बच्चों, आर कर दे रहा हूं, this is your real depth, ठीक है। चलिए आइए बच्चों, differentiate with respect to time तो क्या हो जाएगा, d A by d t is equals to mu of observer upon mu of object into d R by d t हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, राइट। बहुत अच्छे से देखो ये क्या है बच्चा, d R by d t, feel करो, फील करो। D R by d t is rate of change of R, rate of change of R, that is real depth. D R by d t is, d R by d t is rate of change of real depth, rate of change of real depth. तो एक बात अच्छे से बताइए, rate of change of real depth क्या है बेटा? Rate of change of real depth v है या नहीं है? कितनी तेजी से आर चेंज हो रहा है, वी की तेजी से चेंज हो रहा है, हाँ या ना? So it is nothing, it is nothing but v। हाँ सर। बच्चों ये क्या है? This is rate of change of apparent depth. तो एक बात बताओ, अगर ये rate of change of apparent depth है तो इसको मैं apparent velocity is equals to mu of observer upon refractive index of object बटे बटे रियल वेलोसिटी या वी लिख दूंगा तो किसी को दर्द होगा क्या? आराम से, आराम से झेल लीजिए, कोई भी दिक्कत हो बता दीजिए। हमेशा आराम से देख लो भाई, आपके सामने है चीजें, मैंने कुछ नहीं किया अलग से, जो आप पढ़ते आए हो वही बताया। दिस इज द एक बात, लेकिन यहां पे ध्यान रखना, और हमेशा ऐसे ही रहेगा, लेकिन फिर भी मैं बता दे रहा हूं, just in case IIT advance में कोई हाइपोथेटिकल क्वेश्चन आ गया कि ये सरफेस भी चलने लगे, तो उस पर्टिकुलर केस में बच्चों ध्यान रखना, ये जो एपरेंट वेलोसिटी स्पीड है, एपरेंट वेलोसिटी, ये विथ रिस्पेक्ट टू सरफेस है, है ना। सरफेस के रिस्पेक्ट में लिखी है। डिस्टेंस कहां से ले रहे हो आप? सरफेस से ले रहे हो ना। सरफेस के रिस्पेक्ट में लिखी हुई है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, सरफेस के रिस्पेक्ट में। वैसे तो आज तक पूछा नहीं गया है, लेकिन फिर भी कभी पूछ ले, कुछ ऐसा कर दे कि ये सरफेस चलने लगे उस पर्टिकुलर केस में, फिर रिलेटिव वेलोसिटी का आपको यहाँ पे खेलना पड़ेगा। लेकिन फिर भी मैंने बता दिया, फॉर्मूला भी याद रखेंगे, मोर देन इनफ है बच्चों आप लोगों के लिए, राइट। तो सर ये तो आपने सिर्फ और सिर्फ काय को मूव करवाया, ऑब्जेक्ट को, लेकिन मछली भी ऊपर आती है, बगुला भी नीचे जाता है, दोनों अगर मूव कर गए तो क्या करेंगे, केस टू ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहां तक हंड्रेड परसेंट फील आ रहा हो तो एक बार कमेंट में बता देना, हाँ सर फील पूरा आ रहा है, आप चलते रहिए, फील पूरा आ रहा है, आप चलते रहिए। भैया ये चीज पता होना बहुत जरूरी है कि बच्चे तक बात पहुंच पा रही है या नहीं पहुंच पा रही है। हम्म, सही। ओहो टेढ़ा टेढ़ी लाइन ना मेरी जिंदगी में। हम्म ठीक है, हाँ ठीक है। चलिए बच्चों मान लीजिए ये आपका एक कुछ भी है, दो अलग अलग मीडियम है, ठीक है। यहां पर एक आपका ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये ऊपर जा रहा है, राइट, और ये आपका लेट से ऑब्जर्वर है। ये आपका क्या है बच्चे, ऑब्जर्वर है। लेट से ये क्या कर रहा है, आपका नीचे आ रहा है। आपको ये दे दिया है कि ये वाली डिस्टेंस इस बार मान लो y है और ये वाली डिस्टेंस लेट से कितनी है, x है, मान लो, अभी के लिए मान लो, क्योंकि यहाँ v v लिखूंगा तो कंफ्यूज हो जाऊंगे, तो मैं dx by D T लिख दूंगा तो आप समझ जाना इसकी स्पीड है, और dy by D T लिख दूंगा तो समझ जाना बच्चे क्या है, इसकी स्पीड है। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, एक बात बताओ, आराम से, है ना, पीछे लेके चलता हूं थोड़ा सा। बच्चों जब ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में, इसमें भी नहीं, इसमें लिखता हूं, जब ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में आप इसके इमेज का डिस्टेंस लिख रहे थे तो क्या बच्चों एपेरेंट प्लस ये 20 कर रहे थे या नहीं कर रहे थे, जितना ये इस मीडियम में है, हाँ या ना? एपेरेंट प्लस 20 कर रहे थे या नहीं कर रहे थे? आराम से देख लो। ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में जो भी टोटल डिस्टेंस लिख रहे थे वो एपेरेंट प्लस भैया ऑब्जर्वर खुद कितने में है वो प्लस कर रहे थे या नहीं कर रहे थे? हाँ जी सर कर रहे थे। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, आ जाइए आराम से, आराम से, आराम से। अब अगर मैं लिखूं बेटा, अब अगर मैं लिखूं टी एपेरेंट क्या हो जाएगा?
D apparent mu of observer upon mu of object into D real plus, बच्चों ऑब्जर्वर ये है प्लस ये वाली डिस्टेंस वाई करते थे या नहीं करते थे, हाँ या ना? भाई टोटल यही लिखते थे। अब भाई इस पर्टिकुलर केस में यहां पर भी आप चाहे तो y लिख सकते हैं, लेकिन जब ये y क्या है, ये बेटा आपका ऑब्जर्वर रेस्ट पर है। अगर आपका ऑब्जर्वर रेस्ट पर है तो बच्चों dy by D T कितना हो जाता है, dy by D T आपका जीरो हो जाता है, इसलिए नहीं लिखा, इसलिए नहीं लिखा क्योंकि dy by D T zero हो जाता है। या आप चाहें तो लिख भी देना, कोई दिक्कत नहीं है, क्यों, आखिरी में जीरो हो जाएगा। लेकिन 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 इस पर्टिकुलर केस में टाइम के साथ y भी चेंज हो रहा है, हो रहा है या नहीं हो रहा है, हो रहा है या नहीं हो रहा है? हाँ जी सर हो रहा है। अगर इस पर्टिकुलर केस में बच्चों टाइम के साथ y भी चेंज हो रहा है तो आप मेरे को एक बात बताइए, differentiating, therefore differentiating with respect to time क्या हो जाएगा? Differentiating with respect to time बच्चे, d A by D T, इसको मैं क्या लिख देता हूं एपरेंट की जगह, हाँ चलो d A by D into D A लिख देता हूं, अब तो आप समझ गए हैं। D by D T of apparent depth is equals to mu of observer upon mu of object into, बच्चों क्या हो जाएगा, कांस्टेंट था बाहर आ गया, d into rate of change of d R by D T plus d Y by D T लिखूंगा या नहीं लिखूंगा, हाँ या ना? बच्चों ये रियल डेप्थ, ये रियल डेप्थ क्या है, ये रियल डेप्थ एक्स है या नहीं है, हाँ या ना? बच्चों ये रियल डेप्थ क्या है, एक्स है। ये रियल डेप्थ क्या है, एक्स है, हाँ या ना? डी आर यहां लिख देता हूं, it is nothing but D R, that is your real depth. बहुत अच्छे से। अब बेटा देखो हो गया खत्म, खत्म खलास, कैसे देखो बच्चों D A by D T यानी कि एपेरेंट वेलोसिटी क्या हो जाएगा, mu of object divided observer, sorry mu of observer बटे म्यू ऑफ ऑब्जेक्ट इनटू, बेटा d x by D T क्या हो गया, क्या ये वेलोसिटी हो गई ऑब्जेक्ट की या नहीं हो गई, हाँ या ना? वेलोसिटी हो गई ऑब्जेक्ट की सरफेस के रिस्पेक्ट में, राइट और wrong? Velocity of object with respect to surface, हाँ या ना? This is the velocity of object, velocity of object with respect to surface. बेटा d y by D T, d y by D T नीचे की तरफ स्पीड बोल लो, वेलोसिटी अभी के लिए बोल लो, नीचे की तरफ क्या हो गई, rate of change of y d y by D T. क्या ऑब्जर्वर की वेलोसिटी या स्पीड हो गई विथ रिस्पेक्ट टू सरफेस या नहीं हो गई? Velocity of observer with respect to OBS यानी ऑब्जर्वर, ओबीजे यानी ऑब्जेक्ट हो गई या नहीं हो गई, हाँ या ना?
आराम से देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सरफेस नहीं चल रही है तो कंफ्यूज मत हो, यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ ऑब्जर्वर आएगा और यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट आएगा 99.99999 केसेस में। फिर भी मैं बोल रहा हूं अगर एडवांस में कुछ उसने घुमा दिया नीट वाले बच्चों के लिए तो इतना डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। नीट वाला चाहे ना तो बस पहला क्वेश्चन भी कर ले, मोर देन इनफ है। पहला क्वेश्चन कर लो, मोर देन इनफ है। लेकिन जेई वाले को ये भी करना पड़ेगा, ये भी करना पड़ेगा, ये भी करना पड़ेगा और आगे जो क्वेश्चन आ रहा है वो भी करना पड़ेगा। भाई जेई तो थोड़ा सा थोड़ा सा तो ऊपर लेकर जाता है आपको। हम्म, समझे या नहीं समझे बताइए। चलिए इसी के ऊपर एक क्वेश्चन करते हैं, प्यारा क्वेश्चन, फिर से बहुत प्यारा क्वेश्चन। इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर अगर आप ये फॉर्मूला समझ गए हैं तो एक बार में बच्चों आपका आंसर आ जाएगा। क्या बोल रहा है भाई क्वेश्चन? अ किंगफिशर, किंगफिशर बोले तो बगुला, है ना, किंगफिशर बोले तो बगुला। क्या होता है बेटा किंगफिशर? बगुला, है ना, जो मछली पकड़ता है ना, ऐसा पंछी हवा में उड़ने वाला। बहुत बढ़िया। जो डायग्राम दे के रखा है वो भी बता देता हूं। यहां पर आपका किंगफिशर है, ठीक है। Kingfisher dives at a speed of 10 metre per second to catch a fish. एक बात बताओ, किंगफिशर को अगर फिश कैच करनी है तो बेटा नीचे की तरफ जाना पड़ेगा, ऊपर जाएगा तो क्या कभी उसको मछली मिल पाएगी? सही डायरेक्शन में एफर्ट लगाना बहुत जरूरी है, नहीं मछली नहीं मिलती, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। समझने वाले समझ गए, अल्ट्रा लेजेंड समझ गए मैंने क्या बोला। चलिए आगे की बातें करते हैं। नाउ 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 बच्चों यहां पर क्या है आपका फिश है। आगे के क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। To catch a fish moving vertically upward towards the surface of a water at a speed of 5 metre per second. मछली भी सरफेस की तरफ आ रही है, कितने से? 5 मीटर पर सेकेंड से। तो क्या बोला है? Velocity of fish as seen by bird, only magnitude. बच्चों स्पीड बताना है, ओनली मैग्नीट्यूड बोल दिया ना आपको बच्चों। Velocity of fish as seen by bird, यानी बर्ड को एपेरेंट वेलोसिटी कितनी दिखेगी ये बताना है फिश के ऊपर आते टाइम। बताइए भाई, बहुत सिंपल सा फंडा है, बहुत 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 सिंपल सा फंडा है। ये देखो, velocity, apparent velocity is equals to this into velocity of object with respect to surface and velocity of observer with respect to surface. ऐसे ही लिखना है या नहीं लिखना है? हाँ या ना? हाँ या ना? बहुत अच्छे। तो बच्चों आपको पता है सिंस वेलोसिटी एपरेंट स्पीड की बात करता हूं तो वो आ जाता है mu of observer upon mu of object into velocity of object with respect to surface, velocity निकल जा रहा है, speed of observer with respect to surface. Observer object, यही था, ऊपर ऑब्जर्वर नीचे object, observer object observer object. बहुत अच्छा बच्चों, मछली कहाँ है? पानी में रहेगी, वाटर में है, तो बच्चों इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना हो जाएगा? फोर बाई थ्री। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना हो जाएगा बच्चों एयर का? वन। हाँ या ना? हाँ जी सर हो जाएगा। बहुत अच्छे। अगर मेरे लाल पीले हरे नीले इतना हो गया तो एक बात बताओ, ये क्या अपन इतने गए बीते हैं कि ये डेटा उठा के यहाँ पे शिफ्ट ना कर पाए, कट कॉपी पेस्ट? हाँ या ना? Apparent velocity of fish as seen by bird, यानी बर्ड को क्या बना दो? ऑब्जर्वर बना दो भाई। एज सीन बाय बर्ड बोला है ना, एज सीन बाय बर्ड, यानी बर्ड कौन हो गया आपका? ऑब्जर्वर हो गया या नहीं हो गया? तो म्यू ऑफ ऑब्जर्वर कितना है बेटा? वन। म्यू ऑफ ऑब्जेक्ट जहां पे फिश है बोले तो फोर बाय थ्री। बच्चों velocity of object with respect to surface कितना है ऊपर की तरफ? पांच। बच्चों speed of observer with respect to surface कितना है बेटा यहाँ पे? प्लस टेन। क्या हम ये नहीं सॉल्व कर पाएंगे? देखते हैं कैसे नहीं कर पाएंगे। Apparent velocity as seen by bird will be three into five by four plus of ten. बच्चा पार्टी ये आ जाएगा आपका fifteen plus forty divided by four. So बच्चों your apparent velocity will come out to be fifty five by fifty five by four meter per second and this is your answer, fifty by by four meter per second है। बच्चों बहुत सिंपल सी चीज है, समझो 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 समझो। देखो 55 बाय फोर यानी कि लगभग लगभग पंद्रह चौदह मीटर के करीब आपका आंसर आ रहा है। यानी bird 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 sorry fish आपकी चौदह मीटर पर सेकंड से ऊपर आती हुई दिखेगी। अरे क्यों ना दिखे, एक गाड़ी यहां से चल रही है पांच मीटर पर सेकंड से, दूसरी गाड़ी यहां से चल रही है पांच मीटर पर सेकंड से, दूसरी वाली को पहले वाले की कितनी स्पीड दिखेगी? दस दिखेगी या नहीं दिखेगी? हाँ या ना? फील करो, फील करो, दस दिखेगी। बेटा ये आ रही है नीचे, एक गाड़ी नीचे की तरफ जा रही है दस मीटर पर सेकंड से, दूसरी गाड़ी ऊपर की तरफ आ रही है पांच मीटर पर सेकंड से, तो बेटा ऊपर वाली गाड़ी को नीचे वाली गाड़ी पंद्रह मीटर पर सेकंड से ऊपर आती हुई दिखेगी। लेकिन due to this refractive index थोड़ा सा कम हो गया, लगभग लगभग पंद्रह ही आया या नहीं, थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव आना चाहिए। फिफ्टी सिक्स होता तो उन चौदह, थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव आना चाहिए। आया? फील आया या नहीं आया? दोनों एक दूसरे की तरफ आ रही है, रिलेटिव वेलोसिटी प्लस हो जाएंगी या नहीं हो जाएंगी? आराम से सोच लो।
कोई भी जल्दी नहीं है, आराम से सोच लीजिए। जब तक मैं एक बारी यहाँ पर देख लेता हूँ, नजर डाल लेता हूँ। हाँ भाई, बहुत ही बहुत ही बहुत ही शानदार शानदार मजेदार। हाँ बाबू, आप बताइए, अभी बताइए, आगे चलें। चलिए एक प्यारा क्वेश्चन करते हैं बच्चों हम लोग फिर से। प्यारा क्वेश्चन यानी अच्छे अच्छे क्वेश्चन ही करेंगे आज की तारीख में। अब पैरेलल बीम ऑफ लाइट, फिर से बच्चों प्यारा क्वेश्चन, तो थोड़ा सा जमा लूं क्योंकि जगह ज़्यादा चाहिए रहेगी। बहुत बढ़िया। अब parallel beam of light of which of width d falls on air glass interface and enters in a glass of refractive index n, refractive index n देके रखा है। Given that the angle of incidence of a ray of light on air glass interface is phi, angle of incidence यानी नॉर्मल के साथ दिया होगा, then find the find the width of beam in glass medium. बहुत प्यारा क्वेश्चन, देखो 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 देखो, ये मान लीजिए आपका एक इंटरफेस देके रखा हुआ है। प्यारा क्वेश्चन है, अच्छे से देखिएगा, स्पेशली जेईई वाले, ठीक है। ये आपका बच्चों एयर ग्लास इंटरफेस है, यहाँ पे क्या है आपका एयर है और यहाँ पे क्या है आपका ग्लास है। एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बच्चे वन होता है और ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको दे के रखा हुआ है कितना है, एन है, ठीक। यहां पर आपसे कहा है कि अब parallel beam of light of width d, एक parallel beam of light of width d fall कर रही है। Parallel beam of light of width d बच्चों क्या कर रही है, फॉल कर रही है। पैरेलल बन गया तो मेरे को इसको बढ़ाने में कोई भी शर्म नहीं आनी चाहिए, ठीक है, राइट। यहां पर आपको देके रखा है, इसकी जो विड्थ है अभी मैं बताता हूं बच्चों, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस देके रखा है वो कितना देके रखा है, अच्छे से देखिए, फाई देके रखा है, देके रखा है। The angle of incidence of light इतना, कितना बच्चे, फाई देकर रखा हुआ है। अच्छा एक बात बताओ, अच्छे से सोचना, इसका कलर चेंज करता हूँ और इसको भी यहाँ पर पहले ऐसा कर देता हूँ सो that आपको पूरा पूरा फील आए। भाई डायग्राम जितना प्यारा बना रहेगा ना उतना ज़्यादा आपको फील आएगा, ये मेरे को पता है, इसलिए बहुत प्यार से और आराम से समझा रहा हूँ, ठीक है। इसकी ये जो विड्थ देके रखी है, ये जो विड्थ है देखो यहाँ से परपेंडिकुलर डालूंगा तो इनके बीच की जो विड्थ दे के रखी है ये कितनी दे के रखी है, डी दे के रखी है। इस वाले पॉइंट को बच्चों पॉइंट ए बोल रहा हूँ और इस वाले पॉइंट को मेरे बच्चे पॉइंट बी बोल रहा हूँ, ठीक है, ए बी बोल रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, ये हो गया आपका रेयरर मीडियम, और ये हो गया आपका बच्चों कैसा, डेंसर मीडियम। तो जब रेयरर से डेंसर आएगी तो क्या टूवर्ड्स द नॉर्मल शिफ्ट होगी या नहीं होगी, हाँ या ना? हाँ जी सर बिल्कुल होगी। जाना था ऐसा, हल्का सा टूवर्ड्स द नॉर्मल शिफ्ट करवा दूं, कोई दिक्कत? जाना था ऐसा, हल्का सा टूवर्ड्स द नॉर्मल शिफ्ट करवा दूं, कोई दिक्कत नहीं सर। देखो दोनों पैरेलल पैरेलल आई थी, पैरेलल जाएंगी या नहीं जाएंगी? पैरेलल दिख रही है, हाँ सर दिख रही है, पैरेलल दिख रही है, ठीक है। तो बच्चों ये जो विड्थ है, ये जो दो पैरेलल बीम है, इनकी विड्थ क्या हो जाएगी? यहां से सर एक परपेंडिकुलर डालूंगा, ये वाली विड्थ लेट से लेट से अगर मैंने z करी, ये z आपको फाइंड आउट करना है कितना है भाई, देख लो अच्छे से समझ लो। आपकी पैरेलल बीम आई और ऐसे निकल गई है ना, क्यों ऐसे निकली? क्योंकि बच्चों जब रेयरर से डेंसर जाएगी तो टूवर्ड्स द नॉर्मल शिफ्ट होगी। टूवर्ड्स द नॉर्मल हमने क्या करवा दी बच्चा, शिफ्ट टूवर्ड्स द नॉर्मल हमने शिफ्ट करवा दी। अब ये z कैसे निकालेंगे भाई, सिंपल सा फंडा है। कल के लेक्चर में एक क्वेश्चन छूट गया था इसलिए अभी ले लिया, और इसके बाद एक और अच्छा क्वेश्चन आने वाला है। क्वेश्चन की कोई कमी नहीं है, मेरे को पता है आपको ray optics में कितना डर लगता है। चलो आओ आओ बच्चों खेलते हैं। देखो ये दोनों पैरेलल बीम है, तो वर्टिकल के साथ अगर ये वाला एंगल फाई है तो बेटा वर्टिकल के साथ ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा, फाई हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? बहुत अच्छे बेटा, ये फाई है तो ये वाला कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा। हाँ जी सर, सुनना मेरी बात सुनना बेटा, ये वाला एंगल कितना है, नब्बे डिग्री है, ये वाला एंगल कितना है, नब्बे डिग्री है। और एक और बात, एक और बात बच्चों, ये वाला एंगल कितना है, ये वाला एंगल अगर नब्बे डिग्री है तो बच्चे ये वाला एंगल भी नब्बे डिग्री होगा या नहीं होगा? हाँ या ना? अगर ये वाला नब्बे डिग्री हो गया तो ये वाला नाइन्टी माइनस फाइव हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हाँ जी सर हो जाएगा। तो मैं इस वाले एंगल को कितना लिख दे रहा हूँ, नाइन्टी माइनस फाइव लिख दे रहा हूँ। तो बेटा एक बात बताओ, ये वाला एंगल नाइन्टी डिग्री है क्योंकि ये नॉर्मल है, ये नाइन्टी माइनस फाइव हो गया तो ये वाला एंगल फाइव हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हाँ जी सर, ये वाला एंगल आपका फाइव हो जाएगा। बताइए यहाँ तक किसी को दर्द है? पूछ लीजिए, आराम से देख लीजिए, आराम से देख लीजिए किसको क्या लिख दिया है। बहुत अच्छे, ठीक है, आराम से, है ना, कोई भी जल्दी नहीं है। लेट से ये वाले पॉइंट का नाम मैंने P दिया और इस वाले पॉइंट का नाम मैंने क्या दिया बच्चे, Q दिया। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, हाँ बेटा एक बात देखो, ये वाला एंगल कितना है, नब्बे डिग्री है या नहीं है? हाँ जी सर, ये वाला एंगल नब्बे डिग्री है। अच्छा अगर ये वाला आर है, ये वाला आर है, देखो नॉर्मल से, नॉर्मल से ये वाली रे जो एंगल बना रही है ये आर है, तो बच्चों यहाँ पर भी नॉर्मल से ये वाली रे जो एंगल बना रही होगी ये वाला एंगल भी आर होगा या नहीं होगा, because these both are parallel. हाँ या ना? आराम से देख लो, कोई भी जल्दी नहीं है। हाँ सर आर होगा, बहुत बढ़िया। ओहो अरे रे पाँव में अड़ गया। हाँ चलो तो बच्चे एक बात बताओ, आराम से देखना, आराम से, ठीक है। ये वाला एंगल 90 डिग्री है इसके साथ, तो बेटा ये वाला एंगल भी 90 डिग्री होगा, यानी ये वाला एंगल भी 90 डिग्री होगा। इसका मतलब ये वाला एंगल 90 माइनस आर, तो ये वाला एंगल बचा कुचा आर होगा या नहीं होगा? हाँ सर होगा। मैं सिर्फ आर बता रहा हूँ सो that आपको दर्द ना हो ज्यादा। ये आर हो गया, बस इतना ही आपको देखना था। अब in triangle A P B, in triangle A P B बच्चों, इन ट्राइंगल ए पी बी अगर मैं कॉस फाई लिखूं, अगर मैं कॉस फाई लिखूं, इस वाले ट्राइंगल में अच्छे से देखो, इस वाले ट्राइंगल में अच्छे से देख लीजिए, बेस क्या हो जाएगा 90 डिग्री और एंगल वाला बच्चों डी का बेस हो गया, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, 90 के सामने वाली hypotenuse D upon hypotenuse A B लिख दूंगा तो किसी को दर्द होगा, डी अपॉन ए बी। तो बच्चों यहाँ से ए बी की वैल्यू उठा लेता हूँ, कितनी हो जाएगी, डी अपॉन कॉस फाई हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? हाँ या ना? आराम से, आराम से, हाँ सर हो जाएगी, बहुत अच्छे बच्चों। In triangle A P Q, A A B Q, now in triangle A B Q, यहां तक देख लो यार, कोई भी दिक्कत हो मेरे को एक बार बता दो कमेंट में कि हाँ सर यहां तक एकदम क्लियर है। अब in triangle A B Q बच्चों अगर ये एंगल आर है, ये एंगल 90 डिग्री है, तो बेस कितना हो जाएगा आपका, जेड हो जाएगा। इस वाले ट्राइंगल में देखो ये एंगल आर है, ये 90 डिग्री है, ये बेस हो गया, तो हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा, 90 के सामने वाला ए बी हाइपोटेनियस हो जाएगा। तो अगर मैं कॉस आर लिखूं तो जेड अपॉन ए बी हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, हाँ या ना? Cos R is equals to Z upon A B, बिल्कुल सही। तो बेटा यहाँ से ए बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से ए बी की वैल्यू आ जाएगी जेड अपॉन कॉस आर हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? Equation number two, equation number two. अभी अच्छे से देखो ए बी ए बी दोनों इक्वल है, therefore from equation one and two, from equation one and two, क्या मैं ये लिख सकता हूं z upon cos r is equals to d upon cos phi. तो बच्चे यहां से z की वैल्यू कितनी आई, cos r upon cos phi into D I या नहीं आई। इसको दे रहा हूं मैं इक्वेशन नंबर थ्री। यहां से कुछ कंक्लूजन देखिए, देखकर ही पता लग रहा है जो आर है वो फाई से छोटा है, आर है जो फाई से छोटा है। अगर आर फाई से छोटा हुआ तो बेटा कॉस आर कॉस फाई से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, क्योंकि एंगल छोटा कॉस की वैल्यू ज्यादा होती है। कॉस आर कॉस फाई से बड़ा हो गया तो बेटा जेड बड़ा आ गया डी से या नहीं आ गया, हाँ या ना। Since Cos R is greater than, ये सिर्फ एक कंक्लूजन बताया आपको, काम का नहीं है लेकिन बता दिया, इसका मतलब z बड़ा हो गया d से, राइट। लेकिन आपको z की वैल्यू बतानी है कितनी होगी, r की वैल्यू तो आपको पता नहीं है। अगर बेटा r की वैल्यू आपको नहीं पता है तो आप कैसे खेलेंगे बताइए। R की वैल्यू अगर आपको नहीं पता है तो आप कैसे खेल सकते हैं, सोचो जरा सा। चलिए मैं बताता हूं, मैं क्या करता हूं, ए पॉइंट के ऊपर स्नेल्स लॉ लगाता हूं। देयरफॉर एट पॉइंट ए, बच्चों पॉइंट ए के ऊपर स्नेल्स लॉ लगाता हूं, यहां का मीडियम एयर है, one into sine phi, one into sine phi is equals to, इसका refractive index n into sine R लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं? हाँ जी सर लिख सकते हूं। तो बेटा यहां से साइन आर की वैल्यू कितनी आ गई सर? साइन आर की वैल्यू आ गई आपकी sine phi divided by n, हाँ या ना? साइन आर की वैल्यू आ गई बच्चे, तो कॉस आर निकालना बहुत बड़ी बात है क्या? कैसे निकाले सर, कैसे निकाले भाई? Sine square phi plus sine square R plus cos square R is equals to one लिख सकता हूं। Since sine square R plus cos square R is equals to one, तो बच्चे यहां से हो जाएगा cos R is equals to one minus sine square R का होल रूट, हाँ या ना? यहां से आ जाएगा cos R is equals to under root of one minus of sine square R. तो बेटा एक बात बताओ, यहां से कॉस आर की वैल्यू कितनी आ गई? Cos R is equals to root over of one minus of sine square R, sine square R की जगह साइन फाइव अपॉन एन लिख दूंगा तो उसका स्क्वायर करूंगा, कितना आ जाएगा बेटा? Sine square phi divided by n square. लीजिए भाई कॉस आर की वैल्यू फाइव के टर्म्स में आ गई, आपको फाइव भी पता है, आपको फाइव भी पता है, आपको एन भी पता है और आपको आपको d d d d d कहाँ गया, a parallel beam of width d, d भी आपको पता है। बच्चों कॉस आर की वैल्यू उठा के इक्वेशन नंबर थ्री में पुट कर दो। देयरफॉर फ्रॉम थ्री क्या हो जाएगा, z is equals to कितना हो जाएगा बेटा, d upon cos phi, d upon cos phi, और कॉस आर की जगह क्या लिखने जा रहा हूं मैं, कॉस आर की जगह लिखने जा रहा हूं बेटा one minus of sine square phi divided by divided by n square. This is your answer, this is your answer. मजा आया भाई? मजा आया हो तो बता दीजिए कमेंट में कैसा लगा question. This is your answer. तो भाई एफर्ट्स अगर आपको पसंद आ रहे हैं, ज्यादा बड़ी बात नहीं बोलूंगा, अगर आपको एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं तो यार लाइक करो, कमेंट करो, आप नए हो तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, और आप नए हो तो सब्सक्राइब करो यार, सबको बताओ, सबको दूर दूर तक फैला दो कि भाई प्रीमियम कंटेंट दिया जा रहा है और बिना किसी हिचकिचाहट। बिना किसी हिचकिचाहट क्यों बोला मैंने बच्चों? नॉर्मली यूट्यूब पर आपको इजी इजी चीज़ें बता दी जाती हैं। क्यों? क्योंकि पता है बच्चा इजी चीज़ें पढ़ेगा, बैठा रहेगा, अरे यार ये भी बन रहा है, अरे यार वो भी बन रहा है, इंप्रूवमेंट हो ही नहीं पाएगा यार, आपका इंप्रूवमेंट हो ही नहीं पाएगा। कैसे होगा? इजी इजी चीज़ पढ़ लोगे तो इंप्रूवमेंट कैसे होगा? आप बताओ ना मेरे को, पॉसिबल है क्या? नहीं है पॉसिबल। आपको देखने में लगेगा आपको सब बन रहा है, लेकिन बेटा फिर टेस्ट में नंबर नहीं आएंगे, कभी नहीं आएंगे यार, पॉसिबल ही नहीं है। कैसे ले आऊंगे नंबर इजी चीजें पढ़ के? मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि यार ये चीज टफ है या वो चीज टफ है, मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूं ना, बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूं ना, कभी बोलूंगा, बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूं। मैं आपसे ये बोलना चाह रहा हूं बच्चे कि एफर्ट डालो, अपने आप दूसरी चीजें आपको इजी बन जाएंगी। एफर्ट डालिए, अपने आप दूसरी चीजें इजी बन जाएंगी, लेकिन आपको एफर्ट पुट करना पड़ेगा। ऐसा जिस क्वेश्चन में कुछ था नहीं, सिंपल बच्चों ज्योमेट्री का खेल था और एक जगह स्नेल्स लॉ लगा हुआ था, बेसिक कॉन्सेप्ट लगे हुए हैं। सेम नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसा आ रहा है। मैं आपसे बोल दूंगा पहले ही कि अगर ये एडवांस लेवल का क्वेश्चन है तो आप डर जाओगे। मैं नहीं बोल रहा आपसे एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, बहुत फुद्दू क्वेश्चन है, एकदम इजी क्वेश्चन है। आइए देखते हैं कैसे, आइए देखते हैं बच्चों कैसे निपटाना है। देखो मैं बताता हूं, ठीक है। क्या बोल रहा है? बोल रहा है a pole of length 100 meter stands half dip in swimming pool with water level 50 meter higher than the bottom. Refractive index दे दिया। The sunlight is coming at an angle of 53 degree with the vertical. Find the length of the shadow of the pole on the bottom surface of the pool. देखो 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 बच्चों, ये क्या है? पूल है, पूल है, आज ब्लू है, पानी पानी पानी, ठीक है। ये क्या है आपका बच्चों? पानी, पानी है तो ब्लू तो हो गई है ना। ये है आपका पानी। इसमें बच्चों आधा पोल पानी के अंदर है, आधा पोल पानी के बाहर है, ऐसा आपको दे दिया है। अब दे दिया है तो मानना पड़ेगा। ये कितना दे के रखा है बच्चों? 50 मीटर, राइट। अभी एक बात बताओ, अच्छे से देखना, ये आपका पोल है। मैं थोड़ा सा और साइड में बनाता हूँ क्योंकि यहाँ पर जगह लगेगी बच्चों। ये आपका पोल है, ठीक है, आधा आधा, राइट, ठीक है। 50 मीटर अंदर है तो ये ऑब्वियसली यही बॉटम होगा, तभी तो यहाँ पे पोल गड़ा हुआ है, आपको बोल दिया है, राइट।
और ये आपको कितना है, 50 मीटर पानी के बाहर है। जो आपकी सनरेज है बच्चों वो 53 डिग्री पर आ रही है विथ वर्टिकल। वर्टिकल से कितने एंगल पर आ रही है आपकी सनरेज? वर्टिकल से आ रही है आपकी सनरेज 53 डिग्री के ऊपर। आपसे पूछा गया है कि ये जो पोल है, ये पोल की जो शेडो दिखेगी बॉटम ऑफ द पूल पे, उसकी लेंथ बतानी है कितनी है। बहुत इजी क्वेश्चन है यार, नॉर्मल सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो मैं आपको फील करवाने की कोशिश करता हूं, देखो देखो देखो, बहुत इजी क्वेश्चन है। यानी कि भाई एक बात बताओ, 53 डिग्री पर अगर रेज आ रही है तो कुछ रेज ऐसे आएंगी या नहीं आएंगी? हाँ जी सर, रेज ऐसे आएंगी। मैं थोड़ा सा और सीधा बनाने की कोशिश करता हूँ। बहुत अच्छे, फिर टेढ़ा हो गया, ओहो, अभी एकदम परफेक्ट ऐसा आया। बच्चों यहां से जो रेज आ रही है ये कितने एंगल पर आ रही है? 53 डिग्री पर। देखो वर्टिकल से 53 डिग्री पर एंगल पे रेज आ रही है। बच्चों पोल की शेडो बतानी है तो ये जो मैक्सिमम पॉइंट है इसकी शेडो कहां पे बनेगी? यहां पे बन रही होगी या नहीं बन रही होगी? भाई पोल की हाइट जाए वहीं से जो लास्ट रे आ रही होगी वो इसकी शेडो यहाँ पे बना रही होगी, राइट। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ यारो, मेरे को ना थोड़ा सा संशोधन करने दो क्योंकि डायग्राम उधर साइड में बन नहीं पाएगा ऐसे में और हो जाएगी क्या दिक्कत। मैं रेस को थोड़ा सा और बेंड करता हूं सो दैट डायग्राम परफेक्ट बनेगा ना तो और ज्यादा मजा आएगा। देखो मैं रेस को थोड़ा सा और बेंड कर रहा हूँ 53 डिग्री, मैं कुछ ऐसे बताता हूँ। पोल भी मैंने छोटा कर दिया, बहुत बढ़िया, हाँ अभी सही रहा, बहुत परफेक्ट। ये वाला एंगल आपको देख के रखा हुआ है 53 डिग्री, और बच्चों तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा 53 डिग्री। अच्छे से देखिए क्या ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया नॉर्मल के साथ बन रहे तो, हाँ या ना। पोल के हाईएस्ट पॉइंट से, पोल के हाईएस्ट पॉइंट से भैया जो रे आ रही होगी वो आपकी क्या बना रही होगी, शेडो को बना रही होगी। अब देखो, अब देखो, अब देखो, एक बात बताओ, रेयरर से डेंसर मीडियम में आ रही है तो क्या जाना ऐसे था लेकिन टूवर्ड्स द नॉर्मल बेंड हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? टूवर्ड्स द नॉर्मल बेंड होगी या नहीं होगी? यानी जो शेडो बनेगी भाई पोल की वो इतनी लंबी बनेगी, जो पोल की शेडो बनेगी इतनी लंबी बनेगी पूल के नीचे, हाँ या ना। अब मैं क्या करता हूं बच्चों, बस इसकी ये वाली लेंथ निकालनी है, ये वाली लेंथ कितनी होगी, ये क्वेश्चन है, समझ आया? ये क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन है भाई तो सिंपल ज्योमेट्री ज्योमेट्री खेलूंगा काम हो जाएगा, और स्नेल्स लॉ खेलूंगा काम हो जाएगा। देखिए मैं इस नॉर्मल को क्या करता हूं, नीचे की तरफ एक्सटेंड कर देता हूं, ठीक है, इस नॉर्मल को नीचे की तरफ एक्सटेंड कर दिया, ठीक है बेटा, बहुत अच्छे। ये क्या हो जाएगा आपका, एंगल आर हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हाँ जी सर, एंगल आर हो जाएगा, हो गया। अब बच्चों मैं क्या करता हूं, कुछ नाम दे देता हूं, ओहो मैं कुछ नाम दे देता हूं। देखो क्या, इसको मैंने दिया ए, इसको मैंने दिया बी, इसको मैंने दिया सी और लेट से इसको मैंने दिया डी। और भी नाम देंगे आगे जैसे जैसे काम पड़ेंगे बच्चों। एट पॉइंट बी में आर की वैल्यू भी चाहिए, स्नेल्स लॉ लगाता हूं। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है फोर बाय थ्री है, पूल है तो वाटर होगा, एयर है तो क्या होगा बच्चों, एयर है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होगा। देयरफॉर एट पॉइंट बी बच्चों आप मेरे को बताओ one into sine fifty three is equals to four by three into sine R हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, हाँ या ना। मैंने क्या किया बच्चों, बी पॉइंट के ऊपर स्नेल्स लॉ लगा दिया। अब मेरे को एक बात बताओ बच्चों, साइन 53 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कितनी हो जाएगी साइन 53, फोर बाय फाइव, राइट। तो मैं क्या करता हूं, यहाँ पे साइन 53 की वैल्यू रख रहा हूं, four by five is equals to four by three into sine R into sine R. बच्चों चार से चार कट गया तो यहाँ से साइन आर कितना आया आपका, थ्री बाय फाइव आया। और अगर ये आपका थ्री बाय फाइव आया, इसका मतलब बच्चों आर की वैल्यू थर्टी सेवन डिग्री आई या नहीं आई, हाँ या ना? हाँ जी सर, आर की वैल्यू भाई साइन आर थ्री बाय फाइव है तो आर की वैल्यू थर्टी सेवन डिग्री हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, यानी आपको आर की वैल्यू मिल गई। बहुत अच्छे। अब अगर मैं यहाँ पर, अब अगर मैं यहाँ पर बच्चों इसका नाम एम दे दूं और इसका नाम ओ दे दूं, इस वाले ट्रायंगल में आपको ये वाली लेंथ पता है पचास मीटर है वाटर के नीचे की, ये वाली अगर मिल गई, शेडो क्या होगी, शेडो क्या होगी, दिस दिस प्लस दिस। तो चलो बच्चों मैं क्या करता हूं, यहां पे tan R is equals to perpendicular upon base बना दूं, दिस इज 90, ये हो जाएगा परपेंड, ये हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर, ये हो जाएगा आपका क्या base. Therefore in triangle BCM, in triangle BCM tan R बोले तो 37 is equals to perpendicular upon base, कोई दिक्कत, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो बच्चे tan 37 की वैल्यू कितनी होती है, tan 37 की वैल्यू हो जाती है सर थ्री बाय फोर। Tan 37 की वैल्यू कितनी हो जाती है, three by four is equals to C M upon fifty. तो मेरे बच्चे यहाँ से सी एम की वैल्यू कितनी आ गई, fifty into three, one fifty by four.
मीटर। हाँ या ना भैया, एक पड़ाव तो पूरा हो गया, सीएम की वैल्यू मिल गई, इतनी वाली वैल्यू मिल गई। अब आपको कितनी निकालना है, ओएम की वैल्यू निकालना है। बच्चों OM is equals to DB होगा या नहीं होगा? हाँ जी sir, OM is equals to DB हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। तो बच्चों ये डीबी कैसे निकालेंगे ये आपको पता है, ये आप निकाल सकते हैं। ये वाला एंगल कितना हो जाएगा बच्चों, अगेन बताइए, ये 53 है तो ये वाला फिर से 37 हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? अगर ये 37 हो गया बच्चों तो ये कितना है आपका 90 है, तो ये हो जाएगा बेस और ये हो जाएगा आपका क्या, एक मिनट, ये 37 है ना, ये हो जाएगा बेस और ये हो जाएगा आपका क्या बच्चे, परपेंडिकुलर। 90 और एंगल के बीच वाला आपका क्या हो जाता है, बेस हो जाता है। चलिए निकालिए बच्चों आराम से, कितनी आ जाएगी बीडी की वैल्यू, जल्दी से निकालिए, निकालिए निकालिए निकालिए। हम्म अरे जैसे खेलना हो वैसे खेल लो यार। कोई बच्चा बोलेगा सर यहाँ से नहीं निकालता हूँ, अगर ये वाला तिरपन दिया है तो ये वाला तिरपन मान लेता हूँ। भाई जैसे खेलना हो, ये सैंतीस, ये सैंतीस, ये तिरपन, ये नब्बे, बात तो वही है ना। अब इधर टेन तिरपन लगा या टेन सैंतीस लगा, बात एक ही है। तो चलो यहाँ से खेल लो, तिरपन से खेल लो तो बेटा टेन फिफ्टी थ्री। चलो therefore in triangle A B D, A B de Villiers कितना हो जाएगा बच्चों, tan fifty three, tan fifty three is equals to perpendicular कितना हो जाएगा बी डी अपॉन बेस कितना हो जाएगा बच्चों ए डी यानी पचास। तो यहां से बी डी कितना हो जाएगा, फटाक से कैलकुलेट कर लो, टेन तिरपन बच्चे, टेन फिफ्टी थ्री कितना हो जाता है, फोर बाई थ्री हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, हाँ या ना, फोर बाय थ्री, टेन फिफ्टी थ्री हो जाएगा, फोर बाई थ्री इंटू फिफ्टी कर देंगे तो बच्चे बीडी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, two hundred by three metre. तो देयरफॉर लेंथ ऑफ शेडो कितनी हो जाएगी बच्चा, लेंथ ऑफ द शेडो कितनी हो गई, लेंथ ऑफ द शेडो हो गई बच्चों सी एम प्लस बी डी कितना हो जाएगा, एक सौ पचास बाय चार प्लस दो सौ बटे तीन। क्या बेटा हम इतने गए बीते हैं, अब इसको भी सॉल्व करके नहीं बता सकते सर को आंसर कितना आएगा, हाँ या ना? तो मेरे को चाहिए कमेंट में आंसर। आपको इतना प्रीमियम कंटेंट दे रहा हूं, इतना प्रीमियम कंटेंट दे रहा हूं कि आपके इवन कोचिंग वाले ने भी ये सोच के छुड़वा दिया होगा, जिस बच्चे को, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि कोचिंग वाले टीचर को नहीं आता, मैं ये बोल रहा हूं कि वो हर बच्चे को ये कंटेंट नहीं पढ़ाना चाहते।
ये मेरा कहना है, समझो मेरी बात। आपके कोचिंग के टीचर बहुत एलिजिबल होते हैं, लेकिन उनको एक चीज पता है कि अगर मैं हर बच्चे को ये कंटेंट दे दूंगा ना तो बच्चा डिप्रेस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उनको पता है बच्चा मेहनत ही नहीं करता, लेकिन गधा तो मैं हूं जो आपसे मेहनत करवाना चाह रहा हूं। मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं बच्चों, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। आपको अगर ऊपर पहुंचना है मेरे भाई तो मेहनत करनी पड़ेगी, सत्य है ये। नहीं करोगे तो फंस जाओगे यार। इस भंवर से निकलना है तो मेहनत करनी पड़ेगी। नहीं बेटा, वही जो भेड़ की शेर अलग हो जाते हैं और भेड़ एक साथ आगे निकल जाती है, इस बात का ध्यान। भेड़ एक साथ आगे निकल गई यानी वो जिंदगी में पीछे रह गई, शेर अलग हो जाते हैं। मैंने कहा तो शेर बनना है जिंदगी में, इस बात का आपने ध्यान रखना है। नहीं है ना फंसे रह जाओगे यार, फंसे रह जाओगे, गंदे वाले फंसे रह जाओगे इस भंवर में। तो बच्चों this is it from my side. कल अपन नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, जिस नए टॉपिक का नाम है बच्चों total internal reflection. Total internal reflection भाई इतना इतना आएगा पूरा यहीं से आपका, कहाँ से? रिफ्रैक्शन का ही एक पर्टिकुलर रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन को मिला के बच्चों फिनोमिना होने लगता है, उसको कहा जाता है Total Internal Reflection, जो आजकल आप बोलते हो हाई स्पीड इंटरनेट चल रहे हैं। Optical Fiber के बारे में कल अपन पढ़ेंगे। कल अपन पढ़ेंगे काय के बारे में बच्चों? Mirage के बारे में, कि रेगिस्तान में जाते हैं पानी क्यों दिखने लगता है, है ना। तो ये सारी चीजें कल बच्चों अपन पढ़ने वाले हैं। इसी के साथ बच्चों मैं आज आपसे अलविदा लेता हूँ। कंटेंट अच्छा लग रहा हो ना तो यार लाइक ठोक देना, मेहनत अच्छी लग रही हो, एफर्ट अच्छे लग रहे हो तो बच्चों लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, जो भी कर सकते हो और हमको सपोर्ट जैसे भी कर सकते हो आप ही लोग करेंगे। तो बच्चों this is it from my side today. मैं आदित्य जैन आज आपसे अलविदा लेता हूँ बच्चों। Thank you so very much, take care, जय हिंद, जय भारत। थैंक यू बच्चों, थैंक यू.